अच्छे और मजेदार news Hindi में देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में रहे बेल आइकॉन को दबा दीजिए। शादी के दिन हर दुल्हन खूबसूरत दिखना चाहती है ताकि सबकी निगाहें उस पर ही टिक जाए, लेकिन एक दुल्हन ऐसी भी है जो अपनी अनोखी जिद की वजह से साेशल मीडिया पर छाई हुई है। इस दुल्हन ने सजने धजने को ढकोसला मानते हुए अनोखे तरीके से शादी की। हालांकि इस दौरान उसे सभी का विरोध भी सहना पड़ा, परंतु फिर भी वह अपनी बात पर अड़ी रही। bangladesh की अरोगो अध्यक्ष tasnim ज़रा और U N youth advisory panel के पूर्व अध्यक्ष के विवाह का किस्सा आजकल काफी चर्चा में है। इस जोड़े ने पंद्रह दिसंबर दो हज़ार सोलह को ढाका में शादी की थी, जिसमें दुल्हन tasnim बिना मेकअप या आभूषण के उसकी दादी की कपास साड़ी पहनकर शामिल हुई। ये मामला उस समय सुर्खियों में आया जब नौ अगस्त को उनकी शादी की फोटो फेसबुक पर पोस्ट हुई। इस पोस्ट में tasnim ने लिखा, वह उस परंपरा के खिलाफ है जो महिलाओं को उनके खुद के बारे में फैसला लेने से रोकती है। यह एक समस्या है कि दूसरे तय करें कि शादी के दिन दुल्हन क्या पहने, जबकि यह फैसला लड़की का होना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और कमेंट में अपने सुझाव दीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।